परिचय अंकिता, हम जानते हैं कि सभी जीवों में उन्हें जीवित रखने के लिए एक आधार भूत प्रक्रिया चलती रहती है. क्या तुम जानती हो कि जैव प्रक्रम क्या है? हाँ, किसी भी जीव में होने वाली वह आधार भूद प्रक्रिया जो उसे प्रित्वी पर जीवित रखती है, जैव प्रक्रम कहलाती है बिल्कुल सही, सभी जीवों में जीवन को बनाए रखने के लिए विभिन प्रकार की प्रक्रिया चलती रहती है इन सभी प्रक्रियाओं के लिए उचा की आवशक्ता होती है जीवों को यह उचा शरीर के बाहर से भोजन के रूप में मिलती है तो आओ इस विशे में विस्तार से चर्चा करें उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे जैव प्रक्रम का वर्लन करना जैव प्रक्रमों के प्रकारों को पहचानना पोशन को समझना विशम पोशी पोशन को समझना विशम पोशी पोशन के प्रकारों की पहचान करना विशम पोशी पोशन के प्रकारों को समझना पौधों में पोशन को समझना प्रकाश संशिलेशन की प्रक्रिया को समझना पौधे, जल और कार्बन डायोकसाइड कहां से प्राप्त करते हैं इस बात का पता लगाना प्रकाश संशिलेशन के महत्व को समझना जैव प्रक्रम के प्रकार आधार भूत जैव प्रक्रम निम्न प्रकार के होते हैं गती, श्वसन, समवेदन शीलिता, वृध्धी, प्रजनन, उत्सर्जन, पूर्षण और परिवहन गती के दौरान जीव एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, अथवा एक इही जगह स्थिर रहते हुए अपने अंगों को गती प्रदान करते हैं श्वसन वह प्रक्रिया है, जिसमें शरीर दौरा ग्रहन किये गए भोजन से उर्जा प्राप्त होती है समवेदन शीलिता अपने आसपास के वातावरण में परिवर्तन को महसूस कर सकने की ख्षमता है बच्चे से व्यसको होने को हम व्रिधी दौरा परिभाशित कर सकते हैं जीव प्रजनन दौरा अपने ही जैसे और जीव उत्पन्न करते हैं उत्सरजन वह प्रक्रिया है जिसमें शरीर में बचे मल को बाहर निकाला जाता है पोशन वह प्रक्रिया है जिसमें भोजन को ग्रहन करने के बाद में उसे छोटे कड़ों में तोड़ा जाता है ताकि शरीर उसे अफ्शोशित कर सके परिवान वह प्रक्रिया है, जिसमें शरीर के एक भाग में बना पदार्थ, शरीर के दूसरे भागों तक पहुँशता है पोशन जैसा कि हम चर्चा कर चुके हैं, सभी जीवों में जीवन को बनाए रखने के लिए विभिन प्रकार की प्रक्रियाएं चलती रहती है इन सभी प्रक्रियाओं के लिए उर्जा की आविशक्ता होती है, जीवों को यह उर्जा शरीर के बाहर से भूजन के रूपे मिलती है भूजन ग्रेंड करने और उसको प्रयोग में लाने की प्रक्रिया को पोशन कहते है भूजन एक कार्बनिक पतार्थ है, गुलुकोज सबसे सरल और स्टार्ज सबसे जटिल भूजन है स्टार्ज और गुलुकोज को सम्मिलित रूप में कार्बो हाइड्रेट कहा जाता है जब हमें तुरंत उर्जा की आवशकता हो तो हमें भोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए कार्बोहाइड्रेट के अतरिक्त भोजन में वसा, प्रोटीन, लवन, विटामिन तथा जल भी होना चाहिए क्योंकि ये सभी जीवों की सामाने वृथ्थी और विकास के लिए अनिवारे रूप से आवशक हैं पोशन के साधन किसी जीव द्वारा भोजन को प्राप्त करना उस जीव के पोशन का साधन होता है तत्वों और उर्जा की सामाने अविशक्ता सभी को होती है लेकिन सभी में इसकी पूर्ती अलग-अलग तरह से होती है इसलिए हर जीव के पोशन का धंग अलग होता है भोजन प्राप्त करने के धंग के आधार पर जीव को मुख्यता दो समुहों में विभाजित किया गया है स्वापोशी एवं विशम पोशी स्वापोशी पोशन स्वा का अर्थ स्वयम और पोशी का अर्थ पोशन है अर्थात स्वापोशी का आर्थ है अपना पोशन स्वाइम करना स्वापोशी पोशन, पोशन का वह प्रकार है, जिसमें जीव अपने आसपास के वातावरण में उपस्थित अकार्बनिक पदार्थों जैसे कार्बन डायोकसाइट और जल से अपने भोजन का निर्मान स्वयम करता है हरे पोधे स्वापोशी होते हैं, स्वापोशी साइनो बैक्टिरिया भी इसी प्रकार अपना पोशन करते हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि वे जीव जो कार्बन डायोकसाइट और जल से अपना भोजन स्वयम बनाते हैं स्वापोशी कहलाते हैं स्वापोशी जीवों में हरे रंग का रंजक क्लोरोफिल पाया जाता है, जो सौर उर्जा को अफ्षोशित करता है स्वपोशी जीव अफशोशित सौर उर्जा का उप्योग प्रकाश संशिलेशन द्वारा कार्बन डायोकसाइट और जल से गुलुकोस बनाने में करते हैं प्रकाश संशिलेशन प्रक्रिया का समीकरण ये है विशम पोशी पोशन विशम का अर्थ अन्य और पोशी का अर्थ पोशन है अथा इसका अर्थ है अन्य सुरोतों से अपना पोशन करना विशम पोशी पोशन पोशन का वह प्रकार है जिसमें जीव अपने आसपास के वतावरण में उपस्थित अकार्बनिक पदार्थों जैसे कार्बन डायोकसाइट और जल से अपने भोजन का निर्वान नहीं कर सकता और अपने अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्वर रहता है अधिकतर जीवानों कवक और पशों में इसी प्रकार का पोशन होता है वे जीव जो अकार्बनिक पदार्थों जैसे कार्बन डायोकसाइट और जल से अपना भोजन स्वयम नहीं बना सकते तथा भ विशम पोशी वह उभोगता है जो अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्वर रहता है विशम पोशी पोशन के प्रकार विशम पोशी निम्न तीन प्रकार से अपना भोजन प्राप्त करते हैं मृत जीवी, पर जीव, होलो जोएक मृत का अर्थ नश्ठ हो चुका और जीवी का अर्थ आश्रित है अर्थार्थ ये वो पोशन है जिसमें जीव पोशन के लिए नश्ठ हो चुके कार्बनिक पदार्थों जैसे सड़ा हुआ पौधा अथ्वा मृत पशू पर आश्रित रहता है जैसे कवक तथा बहुत से जीवानों मृत जीवी होते हैं पर का अर्थ दूसरों पर और जीवी का अर्थ आश्रित है पर जीवी वह जीव होता है जो वृध्धी, भोजन और आश्रह के लिए किसी दूसरे जीव पर निर्भर रहता है लेकिन अपने पोशक की उत्तर जीविता में कोई सहायता नहीं करता जैसे प्लाजमोडियम, कुसकुटा, फीता क्रिमी इत्यादी होलों का अर्थ, ठोस पदार्थ और जोई का अर्थ पशू है अर्थाथ, ये वो पोशन है जिसमें भोजन के रूप में जटिल कार्बनिक पदार्थों का अंतर ग्रहन किया जाता है जैसा की सभी पशू करते हैं, जैसे मनश्य, शुआन, मवेशी, अमीबा पौधों में पोशन हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि हरे पौधे स्वपोशी होते हैं और प्रकाश संशलेशन द्वारा अपने भोजन का निर्माण करते हैं प्रकाश संशलेशन प्रकाश का अर्थ सूरी का प्रकाश और संशलेशन का अर्थ निर्माण है अधा प्रकाश संशलेशन का तातपर्रे सूरी के प्रकाश की सहायता से भोजन का निर्माण है प्रकाश संशलेशन वह प्रक्रिया है जिसका उप्योग सभी हरे पौधे, नीले हरे शैवाल, साइनोफाइटा और कुछ जीवाणूं करते हैं यहां कार्बन डाइयोकसाइड और जल से कार्बनिक यौगिक मुखिता शरकरा बनाने की वह प्रक्रिया है जिसमें उड़ जाके इस रोत की रूप में सूरी के प्रकाश का प्रयोग होता है और क्लोरोफिल सूरी के प्रकाश को अफशोशित करता है प्रकाश संशलेशन को संक्षिप्त रूप से इस समी करण द्वारा दर्शाया जा सकता है प्रकाश संशलेशन मुखिता दो चरणों में विभाजित होता है प्रकाश आश्रित चरण प्रकाश आश्रित अभिक्रियाएं इनमें विकिरण उर्जा, ATP के रूप में रासाइनिक उर्जा में परिवर्तित हो जाती है। अंदकार मैं चरण प्रकाश मुक्त अभिक्रियाएं प्रकाश आशरित चरण में बनी ATP का उप्योग करते हुए एंजाइम संशलेशन द्वारा मध्धे वर्ती कार्बो हाइडरेट और अन्य योगिकों के निर्मान को निरूपित करता है। प्रकाश संशलेशन की क्रिया निम्न तीन चरणों में घटित होती है। अफशोशन क्लोरोफिल द्वारा सूरि के प्रकाश से सौर उर्जा का अफशोशन रूपान तरण सौर उर्जा का रासाइनिक उर्जा में परिवर्तन सौर उर्जा द्वारा जल का हाइडरोजन और ऑक्सीजन में तूटना अपचायन हाइड्रोजन द्वारा रासाइनी कूर्जा का उप्योग करते हुए कार्बन डायोकसाइट का अपचयन करके ग्लुकूस जैसे कार्बोहाइड्रेट का निर्मान कार्बन डायोकसाइट का अंतर ग्रहन कार्बन डायोकसाइट वायू स्टार्चल में ही उपस्तित है हरे पौधे पत्तियों की सतेह पर उपस्थित सूक्ष्म छिद्रों की जाहता से वायू से कार्बन डायोकसाइट लेते हैं ये सूक्ष्म छिद्र रंधर कहलाते हैं कार्बन डायोकसाइट रंधरों के द्वारा पत्तियों में प्रवेश करती है प्रतेक रंध्रिये चिद्र एक जोड़ी द्वार कोशिकाओं से घिरा होता है ये द्वार कोशिकाएं रंध्रों के खुलने और बंध होने को नियंतरित करती है द्वार कोशिकाओं में जब जल प्रवेश करता है तो वो फूल कर वक्र हो जाती है जिसकारण रंद्र खुल जाते हैं दूसरी ओर जल जब द्वार कोशिकाओं से बाहर निकलता है तो वो सिकुड कर सीधी हो जाती हैं और रंद्र बंध हो जाते हैं जैसे ही रंद्र खुलते हैं, वायो मंड लिए कार्बन डायोकसाइड उनमें प्रवेश करने लगती है। जल का अंतर ग्रहेंड पौधों में प्रकाश संचलेशन के लिए आविशक जल पौधों की जड़ें परासरन द्वारा मिट्टी से अफ्शोशित करती हैं। नलिकाउं द्वारा पत्तियों में उपस्थित प्रकाश संचलेशिये कोशिकाउं में पहुँशता है। जहां उसका प्रेयोग प्रकाश संचलेशन में होता है। प्रकाश संचलेशन का महत्व प्रकाश संचलेशन कई कारणों से महत्वूं है जिन में से कुछ प्रमुक कारण निम्न है। हरे पौधे प्रकाश संचलेशन की साहिता से कच्चे माल के रूप में मात्र कारण डैयोकसाइड और जल का उप्योग करके भोजन का निर्मान करते हैं। इसलिए ये प्रिख्वी पर जीवन बनाए रखते हैं। प्रकाश संचलेशन की प्रक्रिया में आक्सीजन का उत्सरजन होता है, जो पशुओं और मनिश्यों के लिए आविशक है। जीवाणों को भी श्वसन के लिए इसकी आविशकता पड़ती है। इधन के जलने में आक्सीजन की आविशकता पड़ती है। जीवाश्म इधन जैसे कोईला, तेल और प्राकृतिक गैस ये सभी संदक्षित सौर उचा हैं, जो करोणों वर्ष पहले प्रकाश संशलेशन द्वारा बनाए गए थे. क्या आप जानते हैं, ATP उर्जा मुद्रा है, द्रिश्य वन क्रम से हरे रंग को अफशोशित ना कर पाने और उसे परावर्तित करने के कारण पत्तियां हरी दिखाई देती हैं. नीला और लाल प्रकाश, प्रकाश संशलेशन के लिए सब से उप्यक्त है. प्रकाश आशरित अभिक्रियाएं क्लोरोपलास्ट के थाइललेकाइट में होती हैं. कारबन डायोकसाइट का योगी की करण क्लोरोप्लास्ट के ग्राना में होता है प्रकाश उर्जा की छोटी छोटी थैलियों जिनें फोटॉन कहते हैं इसके रूप में उस सर्जित होता है जल का तूटना प्रकाश अबघटन कहलाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं जीवित रहने के लिए प्रतीक जीव को विभिन उत्तकों की प्रतीक कोशका में आकसीजन, जल तथा भोजन की आवशकता पड़ती है जीवन को बराय रखने के लिए अनिवारे रूप से आवशक विभिन प्रक्रियाएं जैव प्राक्रम कहलाती है गती, श्वसन, समवेदन शीलिता, वृध्धी, प्रजनन, उत्सरजन, पोशन और परिवहन प्रमुक जैव प्रक्रम है जैव प्राक्रमों के चलते रहने के लिए प्रतिक जीव को उर्जा की सतत आविशकता होती है जीवों द्वारा पोशक तत्वों के अंतर ग्रहन, उनके उप्योग, साथी श्वसन के कारण ही उर्जा मुक्द होती है पोशन के प्रकार के आधार पर जीवों को स्वापोशी और विशम पोशी इन दो समूहों में बाटा जा सकता है स्वापोशी पोशन में जीव बाहे उर्जा सुर्जा का प्रेयोग करते हुए सरल अकार्बनिक पदार्थों से उच्च उर्जा युक्त जटिल कार्बनिक पदार्थ बनाते हैं विशम पोशी पोशन में जीव दूसरे जीवों द्वारा निर्मित जटिल पदार्थ का अंतर ग्रहन करता है